सब्सक्राइब करें हमारा ओफिशल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबा कर पाएं सभी नोटिफिकेशन करने की कोई बात नहीं, आपने बिलकुल ठीक सवाल पूछा है, हर समझदार व्यक्ति के भीतर ऐसा सवाल उत्पन होना ही चाहिए, हम कुछ भी करने जा रहे हैं अपनी जीवन में, तो क्या, क्यों, कैसे, सवाल उठना ही चाहिए, ऐसे समझदार व्यक्ति का स्वागत है, मै वी अभी ओशन सिद्दार जी ने विस्तार से चरचा की, अध्यात में से हमें क्या लाब होंगे? एक पॉइंट और सोचिए, जिसको आप कह रहे हैं सुक सुविधा, वो है बाहर की चीज है, ज़र आपने भीतर देखो, क्या तुम निश्चिंत हो? क्या तुम निरभै हो? क्या तुम अशांत नहीं हो? बाहर की सामान का विकास हो गया, हमारे मनुष्य होने का विकास वह नहीं है. बहुत लोग कहते हैं कि सब बता इतनी विक्सित हो गई मनुष्य बड़ा विक्सित हो गया मुझे तो कहीं दिखाई नहीं पड़ता मनुष्य कहां विक्सित हुआ मनुष्य तो जोंकतियों है जैसा हजारों साल पहले आदिवासी हुआ करता था हाँ सामान विक्सित हो गया, कुर्सी आपके पास ज़्याद अच्छी है, बैल गाली की जगह कार आ गई, कपड़े ज़्याद अच्छे हैं, जूते ज़्याद अच्छे हैं, मकान ज़्याद अच्छा है, आप अच्छे नहीं हैं, इस बात को जरा गौर से टटोलना, मैं कभी एक आंत कमरे में खिड की दरवाजे बंद करके एक कागज पर वह सब लिखते जाना जो आपके मन में चल रहा है, सिर्फ पाँच मिनिट के लिए उसमें कोई editing नहीं करना अधूरा वाग के आया तो अधूरा, जो कुछ चल रहा है, पूरा लिख देना, पाँच मिनिट फिर आप सोचना क्या आप इस कागज को अपने निकटतम मित्र को भी दिखा सकते हो, कि मेरे मन में ये चलता है साफ पता चल जाएगा कि भीतर मैं पागल हूँ ये सब क्या चल रहा है कोई मांसिक रोग है क्या उपर उपर से आप अच्छे कपड़े पहनें और अच्छी कार चला रहा है, अच्छे मकान में रहा है इससे क्या होता है, भीतर आपकी हालत क्या है, वो तो देखो क्या आप शटरी रिपूँ से अच्छी सुनी थी, नो कैसे हो गए, डिड़गुनी, फिप्टी परसेंट बढ़ोत्तरी, को जी एश्टी वगरा लग गया क्या वो कैने लगे, आपको पता नहीं, तीन रिपूँ और है ये और भी खतरनाक हैं, छे से ज़्यादा खतरनाक, इंसे छुटकारा पाना संभव नहीं, एक है वाटसप, एक है ट्विटर, एक है फेस्बुक, नीन धराम होई जा रही इनके पीछे, आप छूटना चाहेते हो, मगर नहीं छूट सकते, आप अपनी आदतों के गुलाम ह क्या आपको स्वामित्व किया के अकांच्छा नहीं है, क्या आपको अपना स्वयम का मालिक नहीं बनना, एक उधारन समझ लीजिए, एक पती-पत्नी में कुछ कलय हो गयी, जगड़ा हो गया, दोनों ने मनीवन सोच लिया कि आगे से इस मुद्दे पर कभी चर्चा नहीं करेंगे, हमें सा बहस हो जाती है, दूसरे दिन पती आफिस गया है, आफिस में भी उसने कई बार सोच लिया, कि घर जाके उस विशह पर चर्चा करनी ही नहीं, और यहां घर में पत्नी ने भी तैकल लिया, कि उस विशह की कोई चर्चा नहीं करेंगे, अस्वेंड आएग जो घर आते हैं, थोड़ी बहुत यहां वहां की बातचीत करते हैं, और पत्नी भी यहां वहां की बातचा दो, तीन, चार मिनिट भी नहीं बीटते हो फिर भी मुद्द चड़ जाता है, यह किसने तय किया था, निरणे लिया था, कि अगा सम्खाई थी, और पालन क्यो नह हुआ क्या हमारे अंदर एक मूर्चा बेहोशी नहीं है क्या हम एक होश पूर्ण गत्ती की तरहें वैभार कर रहे हैं तब आपको समझ में आएगा कि ध्यान की होश की अध्यात्म की जरूरत है तो बाहर सुख सुविदाएं हैं बहुत अच्छी वात है मैं उसके पक्ष में हूँ लेकिन भीतर भी कुछ और हो सकता है शांती हो सकती है समाधी हो सकती है सहास हो सकता है मुक्ति का एहसास हो सकता है आप अपने स्वामी बन सकते हो ये भीतर की संपदा भी पाओ बाहर की संपदा बहुत अच्छी एक पुरानी कहावत आपने सुनी होगी सोने में सोहा सोने में सुगंध तो सुक्सु विदाय मिल गई सफलता मिल गई बाहरी जीवन में ये सोना है अब थोड़ा सुगंध और हो जाए तो मज़ा आजाएगा अध्यात्म वही सुगंध है एक मित्र ने पूछा है क्या जिंदगी में अध्यात में जरूरी है मिलता है जलता ही सवाल है इन्होंने आगे लिखा है कि क्या पूजा पाठ मंतर जापादी से काम नहीं चलेगा अगर काम चल रहा होता तो आपका चल ही चुका होता है पक्का है कि नहीं चलेगा मैंने सुना है एक अधेर उम्र के महीला पुलिस थाने पहुंची और थाना इंचार से कहा कि मेरा पती गोभी लेने गया था वजार एक हपता हो गए अभी तक नहीं लोटा क्या करूं थाना इंचार ने कहा अरे कोई और सबजी बना लो गोभी बनाने जरूरी है आप पूछ रहे हैं कि अध्यात मी जरूरी है गोभी की जगा तो रिप्लिस्मेंट हो सकता है, कुछ और हो सकता है, लेकिन मैं आपको बता दूँ, ध्यान की जगा, ये अन्नी चीजें जो आप गिना रहे हैं, पूजा पाथ, मंतर, जापादी, ये काम नहीं करेंगे. हाँ, आप उनको ऐसा कह सकते हो, जैसा भी थोड़ देर पहलों सो सिद्धार जी ने बताया, के जी स्कूल की तरह समझो, इस टार्टिंग पॉइंट, लेकिन वहाँ पर सिक्षा प्रणाली का अंत नहीं हो जाता, बहुत आगे बढ़ना है, और मुख्य बात क्या है, हमारी होशोना, भगवान बुद्ध एक दिन प्रवचंदे रहे थे, सामने ही एक बैठा व्यक्ति अपना पैर का अंगुठा हिला रहा था, बुद्ध गौर सो उसकी तरफ देखने लगे, जैसी उसको पता चला कि बुद्ध मेरे पैर का अंगुठे की तरफ देख रहे हैं, वो हादमीन का आप भी कहां की छुद्र वातों में पढ़ रहे हैं, आप अपने ब्रम्य ज्यान की प्रवचंद को जारी रखिए, अंगुठे से क्या ले ना देना, मैं जानमुच का नहीं हिलाता है, अपने आप हिल रहा है, बुद्ध दिन का हद हो गई, तुमको पता नहीं और अंगुठा हिल रहा है, ये तो बड़ी बेहोशी की बात है, ऐसी आदमी का क्या भरूसा कल तुम किसी का मर्डर कर दो और कहोगी मैंने थोड़ किया हो गया, और वास्तों में दुनिया में ऐसा ही हो रहा है, कई हत्यारे हैं, जो अदालत में कहते हैं कि हमने मर्डर नह कितने काम हैं जो आप बेहोशी में कर रहे हो, निश्चित रूप से ऐसा जीवन एक सुन्दर जीवन तो नहीं हो सकता, तो जीवन में अध्यात्मी की जरूरत है, जीवन को सुन्दर बनाने के लिए, बहतर बनाने के लिए, होश पुन बनाने के लिए, विवेक से युक्त करने के लिए ये जो रेप्लेस्मेंट आप सोचते हो कि पूजा पाठ कल लें गरंत सास्त्र पढ़ लें मंतर जाप कल लें इन से सुरुवात हो सकती है समझदारी पूरवक अगर आपको पता है कि ये केवल सुरुवात है कठनाई कहा हो जाती हम उसी को दियंड समझ लेते है तब हमारे वो धार्मिक क्रियाकांड तथा कतित पूजा पाठ इत्यादी वे भी हमारी बेहोशी बढ़ाने वाले ही साबित होते हैं कोई खास फर्क नहीं पढ़ता फिल्मिकी गुन गुनाओ चाहे कोई मंतर जाप करो अगर आप उसको इस डंग से कर रहे हो कि उससे बेहोशी और मुर्चा उत्पन होती है तो दोनों बराबर हो गए मैंने सुना है एक आदमी बहुत सरावी था और भूल जाता था सब कुछ भूल जाता था सराप के नशे में कई बार ऐसा हुआ कि चुकि डग मगाते हुए वो आता था तो लाठी लेके चलता था कई बार ऐसा हुआ कि घर आ कि उसने पलंग पे अपनी लाठी रख दी और खुद जाके कोने में खड़ा हो गया इतना बेहोश तो डाक्टरों ने घरवालों उसके बहुत पीछे पड़े कि क्या तुमारे जिन्दगी बरवाद हुई जा रही है सराब छोड़ो उसने सराब छोड़ दी भांग खाना सुरू कर दी रिप्लेस्मेंट और जानते हैं उसकी मरत्यू कैसे हुई भांग के नसे में पान खाके आया था एक दिन उसने बिस्तर पे पान थूका और खुद खिड़ की जबाहर कूद गया हम अपनी मूर्चा वाली क्रिया कलापों को दूसरे मूर्चित क्रिया कलापों से बदल के कुछ खास परिवर्टन नहीं लगा सकते मूर्चा उसमें भी है जागना ही होगा तो अध्यात्म का सारसूत्र जागरण है, होश है, बोध है, द्रष्टा भाओ है, साक्ची भाओ है यह उसका क्लाइमेक्स है तो वहां तक जिस विदी आप जा सको अगर आप मंत्र जाप के द्वारा जा सकते हो मेरी शुप कामना है, जरूर जाओ पर याद रखना है, जाप से अजपा की और जाना है बात बन जाएगी मुख्य बात न छूटे अगला सवाल है कि ध्यान समझने के लिए मैं अनेक गुरूं के पास गया सबकी अलग-अलग बातें सुनकर बुरी तरें कन्फ्यूजी आ गया हूँ इसलिए मैं अभी तक ध्यान साधना आरंब नहीं कर पाया क्रिपया आप बताईए ध्यान यानी क्या कई लोगों से पूछ चुकिए अब मैं और बताऊँ कन्फ्यूजन और जादा हो जाएगा मैं आपसे निवेदन करूँगा ज्यादा बहुत धिक जानकारी इखटी करने में मत लगो इस से बहतर है कुछ प्रियोग धर्मी बनो बी एक्सपरिमेंटल कुछ चीजें हैं जिनको हम करके ही समझ सकते हैं कुछ चीजें हैं जिनको समझ के हम कर सकते हैं लेकिन बहुत कुछ ऐसा है और वही महत्पूर्ण है जिनको करके ही समझा जा सकता है मैंने सुना है मुले नसरुदीन तैरना सीखना चाहता था गाव में जो तैराकी के उस्ताद थे उनसे जाके विंती की वो कहने लगे चलो नदी पर पहुच गए नदी किनारे और किनारे की सीड़ी पर काई जमी थी उस पर पैर फिसला बढ़ा हम से गिरा उस अच्छा था वाँ उथला उथला पानी था गुटने गुटने भागा निकल के उस्ताद में कहा कहा भाग रहे उसने का ये नदी तो प्राण ले लेगी पहले ही दिन खतरनाक अनभव हो गया अब तो नदी में तभी आऊंगा जब अच्छे से तैरना सीख जाऊं तैरना सीखोगे कहा गद्दा तक ही आपर कुछ चीज़ें वो करना ही पड़ती है तो मैं आपको एक और नए सिद्धानत नहीं दूँगा के गुरूगों के पास आप जा चुके हो मैं आपसे कहूँगा अब तो तुम करक करना सुरू करो कुछ चीज़ें करते करते धीरे धीरे ठीक है पहले बेतर तीब हाग पर फैंकेंगे फिर थोड़ी सी कला जाएगी फिर थोड़ी और गहरे में जाएंगे मैं आपसे नहीं करके एकदम प्रसांत महासागर में छलांग मार के तर न सीखो उथले सुमिंग पूल में तलाब में नदी में ठीक वैसा ही ध्यान सीखना होगा बहुत जादा बहुत धेक उहा पोहे में नहीं पड़ो अभी मा ओशो प्रिया जी थोड़ी देर बाद ध्यान कराएंगी आप करना करते करते धीरे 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 कुछ दिनों के भी तर बात बन जाएगे अगला प्रस्ण है क्या आप मेरे हस्बेंट को सुधार सकते हो हस्बेंट को ये बेंड बाजा है क्या मारफीट को सुधार दो और जिन देवी ने पूछा है मुझे लगता है ये काफी कोशिस तो कर ही चुकी होंगी जब आप हार गई तो मैं किस खेत की मूली हूँ इस प्रकार के जो सवाल आते हैं दूसरों से संबंदित इसको मैं आध्यात में एक सवाल नहीं कहता ये दूसरों को मैनिपुलेट करना यह अकांग्शा पॉलिटिकल है ये राजनीती है ये धर्म नहीं है हाँ अगर आपके पती देव खुद पूछते कि मैं अपने जीवन को बहतर कैसे बनाऊं तो मैं जरूर उत्तर देता अपने बारे में पूछे स्वयम का रूपांतरन अध्यात में है दूसरों को परिवर्टित करने की कोशिस राजनीती है गंदी राजनीती है आपने कोई ठेका ले लिया किसी को सुधारने का महिला उन्हें पता नहीं क्यों ठेका ले लिया है पहले बती को सुधारने में लगी रहती है दस-पंद्रा साल बजर जाते हैं फिर समझ जहाता कि ये नालाइक नहीं सुधारने वाला तब तक अपने बच्चे बड़े होने लगे फिर उनको सुधारने में लग गए फिर पता चलता है वो भी हाथ से बाहर निकले जा रहे फिर तक तक बहु आ गई उसको सुधारने लगे वो भी नहीं सुधार रहे फिर नातिपोते हो गए उनको सुधारो और सुधारने का महानकारी करते करते एक दिन देवी जी स्वयम स्वर्ग सिधार जाती है अगला सवाल है जब ध्यान करते हैं तब विचार और भी ज़्यादा आने लगते हैं मुझे क्या करना चाहिए इस बात को जड़ा समझना शांत होने की कोशिश में और ज़्यादा अशांती क्यों हो जाती है उस काम से संबंधित विचार आते हैं केबल जब तुम कुछ नहीं कर रहे हैं फुर्षत में बैठे हो शांत होने की ध्यान की कोशिश में हो तो अब सब दिशाओं से विचार आएंगे एक काम कर रहे थे हैं तो उस काम से संबंधित विचार आते थे अब सभी डारेक्शन से विचार आएंगे तो आरंब में हर ध्यानी को इस मुसीवत से गुजरना पड़ता है इसमें घबडाने की बात नहीं यह बिलकुल स्वाभाविक है रेंडम थाउट्स आने लगते हैं अनर्गल अनामंत्रित विचार सालों साल से जानने वाले कहते हैं जन्मों जन्मों से भीचर हमारे भीतर दबा हुआ कच्रा कूडा पड़ा है अचानक वह सब प्रगठ होने लगेगा घबराना नहीं थोड़ा धीरज रखना जल्दी ही इसके पार हम उठ जाएंगे इसके पार निकलने की विदियां है सद्गुरोशों के द्वारा बनाई गई रेचन वाली विदियां जैसे जिबरिश मेडिटेशन देववानी ध्यान है डाइनेमिक मेडिटेशन है मिष्टिक रोज मेडिटेशन है आप मूर्थल में आईए इनका प्रयोग कीजिए और आप पाएंगे वो जो भीतर बड़ा विचारों का भंडार पड़ा था अनावश्यक वह सब हमने निकाल बाहर फेका और तब शान्त होना ध्यानस्त होना बिलकुल आसान हो जाता है दूसरी बात यह ख्याल रखिए कि विचार मेरे नहीं है जब आप पैदा हुए थे आपको कोई भाषा नहीं आती थी कोई शब्द नहीं आते थे आपके कोई विचार नहीं थे आपने संसार में आके भाषा सीखी शब्द सीखे विचार सीखे यह आपके नहीं है जैसे आप dis-identify होते हैं, यह मेरे नहीं है, अचानक उन विचारों को मिलने वाली शक्ती खतम हो जाती है, यह करीब पर यह वैसे यह आपने कोई विद्धुत उपकरण का प्लक से लगाया, तो वहां से electricity आने लगी और वह उपकरण चलने लगा, यदि हम प्लक को निकाल दें, यह उप विचार मेरे नहीं है, वीमन कहीं से पढ़े हैं, सुने हैं, सीखे हैं, यह मेरे नहीं है, अचानक आप अन्प्लग हो गए, और वो जो शक्ती विचारों को चलने वाली जा रही थी, वो जानी बंध हो गई, विचार बंध हो जाएंगे, तीसरी बात, याद रखी यह उनको उप्योग करना, आप आफिस में काम कर रहे हैं, कंप्यूटर चाड़ा है, फाइल में कोई गुणा भाग, जोड घटाना कर रहे हो, जरूर विचारों का काम है, यह ऐसे ही है, जैसे तेज धूप निकली है, और आप छाता लगा के गए, जूता मोजा पहन के, आप सलक पे जा रहे हो, फिर जब आप अपने घर आते हो, विश्राम कक्षे में जाते हो, तो आप जूता वगएरा बाहर हटा छोड़ देते हो, छाता बाहर टिका देते हो, टाई उतार देते हो, रिलेक्स हो के आप अपने विस्तर पे पढ़े हो, आप कोई आप से कहे कि आप छा पहनेंगे जहां जरूरत होगी वहां चाता लगाएंगे जो 20 घंटे लगा कर रखने की कोई जरूरत नहीं है ठीक ऐसा ही समझो हमारा मन है बहुत उपयोगी प्रकरती के द्वारा प्रदत्त यह छोटा सा बायो कंप्यूटर हमारी जरासी खोपड़ी में फिट है बिना करना है समबात करना है वहां शब्द और भाषा जरूरी है हाँ जहां हम अपने एक आंत में मौन में रम रहे हैं वहां उनका कोई काम नहीं है तुम्हारी तरफ से तैयारी होनी चाहिए तुम उनमुख बनो स्वयम से खाली बनो रिक्त बनो जितने तुम रिक्त हो जाओग वही पातरता शिश्चत्व कहलाती है और समझदार बनो कुछ बाते हैं जो शब्दों में कही जाती हैं कुछ बाते हैं जो बिना शब्द के भी पकड़ी जाती हैं मैंने सुना है एक पतनी अपने पती से कह रही थी तुम इतना टेंशन में क्यों दिख रहे हो जी तुम हम तुम्हेसा परिशान परिशान रहते हो, मुझे बताऊ ना, तुम्हारी जिंदगी की सबसे बड़ा टेंशन क्या है? What is your greatest problem? अरे कुछ बोलते क्यों नहीं, बस मेरी तरफ देखे ही जा रहे हो? अब बिचारा बता तो रहा है देखके, कि सबसे बड़ी प्राब्लम क्या है? कुछ बातें पर ना बोले भी समझने पड़ेंगी. मैंने सुना है काजमी, जोट्षी के पास गया, जनम कुंडली दिखाई, जोट्षीन कहावत्स प्रसंद हो तेरी कुंडली में धन ही धन है, धन के अंबार लगे हैं. उस योग ने कहा कि ये वाली वात मुझे पता है, पहले भी के योट्षीयों को दिखा चुका महाराज, आप आप से ये पूछने आया हूँ, कि कुंडली वाला धन, बैंक अकाउंट वाले धन में कैसे ट्रांसफर हो? गुरू के भीतर धन का अंबार है, मगर आपके बैंक अकाउंट में कैसे ट्रांसफर हो? चलो, ये तो मजाक हो गई, धन का ट्रांसफर तो नहीं हो सकता, गुरू के पास भी जो ग्यान है, वहे भी नान ट्रांसफरेवल है. इसका ये मतलब नहीं कि आप उदास हो जाएंगे हैं, आपके पास अपनी कुंडली और आपका अपना बैंक अकाउंट स्वयम हैं, भीतर आपके ज्यान की संपदा, आपके भीतर चैतन, आपके भीतर समाधी की छमता मौजूद है, आपको कहीं से कुछ प्राप्त नहीं करना, खुश हो जाओ, गुरू ज़्यादा से ज़्यादा इशारा करेगा बस, जो मिलेगा वो आपको अपने भीतर ही मिलेगा, और वाए पहले से ही मौजूद था, कोई नई बात में मिल जाएगी, तो प्रसंद हो जाओ, बस जरा गुरू के इशारे समझना सुरू करो, और अपने घड़े को ठीक ठीक पात्र बनाओ, एक मित्र ने पूछा है, कि अध्यात्म तो एक शास्वत सनातन सत्त है, जिसमें कोई परिवर्टन नहीं हो सकता, फिर ओशो ने, अथवा ओशो धारा ने, कौन सा मौलिक योगदान इस छेत्र में दिया है, निश्चित्रूप से, अध्यात्म एक सनातन सत्त है, एस धम्मो सनंतनो, बगवान का बुद्ध का वचन है, लेकिन उस परमसत्त की मंजिल तक पहुँचने का जो मार्ग है, और मार्ग पर चलने वाले जो वाहन है, जो साधन है, उसमें परिवर्टन होता है, समय समय के अनुसार, वाहन बदलने पड़ते हैं, जिसको हम साधना कहते हैं, उसका मतलब है साधन, समझे थोड़ी देर पहले किसीन पूछा कि शांती की जलक मिलती है, लेकिन खोज आती है, किसीने पूछा कि जब ध्यान करने बैठती हूँ तो बहुत विचार आते हैं, अब क्या करना पड़ेगा, मैंने आपको बताया कि रेचन और विसरजन की विधी करनी पड़ेगी, अब ये एक नई चीज है, आज जितना बौधिक ज्यान विसेशकर इंफर्मेशन टेकनलोजी आने के बाद हो गया है, इतना पहले कभी भी नहीं था, इतने विचार पहले कभी थे ही नहीं, पुराने जमाने में आसान सी बात थी, बुद्धन का विक्षू, अपनी सांस देखो, देखते देखते हजारों लोग शान्त हो गए, आज इस द्रश्टा भाव को सांस देखने को हमें पीछे रखना पड़ेगा, इसके पहले कुछ और करना पड़ेगा, ये हालत तो हो जाएं कि आदमी शान्त बैठ सके पहले, सांस पर आ सके, तो आधुनिक युग में ओशो ने दो बातें जोड़नी, ध्यान के आगे और पीछे, जैसे किसी किताब में जो मुख्य टेक्ष्ट होता है, उसके पहले एक भूमिका होती है, वो पीछे एक उपसंगार होता है, ठीक ऐसे ही, ध्यान की भूमिका है, दमित और उत्सो, अब जरा प्रसंग हो के नाचो गाओ, जूमो, आनन्दित हो जाओ, क्योंकि पुराने जमाने में ये खतरा बारंबार घटित हुआ, शांती उदासी में ले जाने वाली साबित हो गई, दोनों बड़ी मिलती जुलती है, एक आदमी शांत बैठा है कि उदास ब रहें समनांतर, कब हमारी गाड़ी ट्रेक बदल लेगी पता नहीं, शांत होते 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 उदास होने का खतरा है, तो ओशो ने इस खतरे को दूर करने का उपाए किया, कि शाक्छी होकर, शांत होकर, फिर जरा संगीत बजा के नाचो गाओ, जूमो, एक नई बात जोड़ी तो meditation प्लस celebration, ये ओशो का मौले की योगदान है, एक आखरी सवालों ले रहा हूं, इन्होंने पूछा है, कि दुनिया के विभिन धर्म उपदेशक, भिन भिन तरहें की साधना पद्धतियां बतलाते हैं, क्या आप एक ऐसी विधी नहीं बता सकते, जो सब के काम आ जाए, माश्टर की, ये सिर्फ जासूसी उपन्यासों में होती है, जिससे ताले खुल जाते हैं, हर व्यक्ती अनुठा और अध्वती है, ऐसी कोई माश्टर की नहीं हो सकती, लिकिन आप अध्यात्म के बारे में ये सवाल क्यों उठाते हो, कि विभिन साधना पद्धतियां, वि अनंते लो, आप मिठाई की दुकान पर जाके तो नहीं कहते हैं, अरे इतनी सारी धेर सारी मिठाई हैं आपके दुकान में, एक मिठाई बना दो ना, सार तत्व तो वही है, शुगर, लेकिन अलग-अलग स्वाद कितने अच्छे लगते हैं, कपड़े की दुकान पर आप भिन भिन साधन है, साध्य एक है, वह है सक्चित अनंद की, ध्यान की, समाधी की परमवस्ता, जीवन की पूर्ण खिलावट, लेकिन उस तक पहुँचने के साधन बहुत हैं, किसी को सास की विधी रस्ती है, किसी को मंतर जाप से अजपा तक पहुँचने का प्रियोक काम जाता है, किसी को प्राणायाम रुचता है, अभी ओस उस्तदार जी ने साध तलों की वात की, साधों की साधना अलग-अलग तरीके की होगी, उनकी विधी विधान अलग होंगे, इनकी डिफरेंट कॉम्बिनेशन से अलग-अलग विधियां बनेंगी, भगवान शिव ने 112 विधियां देवी पारवती को कहीं, सद्गुरु ओशों ने सेक्णों विधियां बनाई, और इस बीच में कितने गुरु हुए, कितनी विधियां बनें, तुम कंजूसी के अनक क्यों चाहे तेक सिर्फ एक से काम चल जाए, थोड़े खोज बीन करो, प्रियोग धर्मी ब जब तुम्हें किसी से प्रेम करना होता है, तब तो तुम नहीं कहते है कि एक प्रेमी का, Ready-made आंसर बताओ कौन, कैसी होती है प्रेमी का, किसी शास्त्र में नहीं लिखा, आपको स्वयम ही समपर्क में आना होना, कुछ एक्स्पोजर होगा, निश्चत रूप से कोई व्य की को meditation सीखना है अध्यात्म सीखना है उसको प्रियोग धर्मी बनना होगा सीखो कुछ दिन प्रियोग करो अगर जश्ति है तो उस विधी को पकड़ो एक सप्ता है बहुत होता है कोई विधी करने के लिए एक सप्ता है मैं आपको अगर कुछ क्लिक करता है बात बन गई तो उसी को जारी रखो, फिर बनलने की जरूरत नहीं, नहीं जम रही है, तो छोड़ो, दूसरी विधी अपना के देखो, तीसरी देखो, चौथी देखो, इस विविधता का आनंद लो, किसी बगीचे में तुम जाओ, वहां सैक्ड़ों परकार के फल हैं, और सैक्ड़ों परका अध्यात्मिके बगीचे में क्यों न विवित्ता हो, चली एक निवेदन और मेरे पास आया है, कि माला दीक्षा के संबंद में कुछ कहें, हाँ, ये इस प्रस्ण से मिलती जुलती ही बात हो जाएगी, जब किसी विधी को करो, तो उसमें संपूरता के साथ करो, यहां अभ प्रयोग करने के पस्चात माला दीक्षा होगी, यहां माला दीक्षा एक determination, एक द्रण निश्चे भी तरक पैदा करती है, कि अब मुझे अध्यात्म के मार्क पर चलना है, जो बात मुझे जच गई, मेरे विवेक को ठीक लगी, अब उसको जीवन में उतारना भी है, तो छ प्रशन तो बहुत सारे रह गए, लिकिन मैं आपको आश्वासन देता हूँ, कि यूट्यूब पर इन सभी के उत्तर में दूँगा, तो आप आने वाले समय में देख लीजेगा, बहुत-बहुत धन्यवाद आपने मेरी बातों के इत्ते प्रेम से सुना, झोचाहाराण